मैं तुरंत नहीं लेकिन निश्चित तौर पर जीतूंगा। इसी विचार के साथ मैं प्रिया आप सभी का स्वागत करती हूं आज के करंट अफेयर के क्लास में। वीडियो शुरू करने से पहले से लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर दें। शुरू करते हैं हमारे प्रीवियस डे के क्वेश्चन से। हमारा क्वेश्चन था, what was the profession of Chandan Mitra who has passed away recently. हाल ही में निधन हो चुके चंदन मित्रा का पेशा क्या था? हमारे ऑप्शन है जर्नलिस्ट, ऑथर, बैंकर, एक्टर। तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन ए जर्नलिस्ट। पूर्व राज्यसभा सांसद और वरिष्ठ पत्रकार चंदन मित्रा का निधन हो गया है। वह पैंसठ वर्ष के थे। मित्रा नई दिल्ली में द पायनियर अखबार के संपादक और प्रबंध निदेशक थे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Which city will host the twelfth Defence Expo 2022? बारहवें डिफेंस एक्सपो 2022 की मेजबानी कौन सा शहर करेगा? तो हमारे ऑप्शन है बेंगलुरु, गांधीनगर, लखनऊ, इंदौर। तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन बी गांधीनगर। बारहवां डिफेंस एक्सपो 2022 गुजरात के गांधीनगर में 10 से 13 मार्च 2021 तक हाइब्रिड प्रारूप में आयोजित होने वाला है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, What is the total special drawing rights SDR allocation made by IMF to India? IMF द्वारा भारत को किए गया कुल विशेष आहरण अधिकार आवंटन कितना है? हमारे ऑप्शन है SDR 12.57 billion, SDR 19.41 billion, SDR 13.66 billion, SDR 17.72 billion. तो इसका सही ऑप्शन है option A SDR 12.57 billion. अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने भारत को विशेष आहरण अधिकार एस डी आर 12 यानी कि बारह दशमलव पाँच सात बिलियन का आवंटन किया है। लगभग सत्रह दशमलव आठ छः अरब अमेरिकी डॉलर जो हैं। इसके साथ भारत की कुल एस डी आर होल्डिंग जो है वो तेरह दशमलव छः छः अरब एस डी आर जो कि लगभग उन्नीस दशमलव चार एक अरब अमेरिकी डॉलर के बराबर हो गई है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, PM Modi virtually addressed the sixth Eastern Economic Forum EEF recently. Which country was the host of this of the EEF Summit 2021? PM Modi ने हाल ही में छठे ईस्टर्न इकोनॉमिक फोरम को वर्चुअली संबोधित किया था। ईईएफ समिट 2021 का मेजबान कौन सा देश था? हमारे ऑप्शन है फ्रांस, रशिया, जर्मनी, ऑस्ट्रेलिया। तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन बी रशिया। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने 3 सितंबर 2021 को रूस के व्लादिवोस्तोक में आयोजित छठे पूर्वी आर्थिक मंच ईईएफ के पूर्ण सत्र की वस्तुता संबोधित किया। पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्री श्री हरदीप सिंह पुरी और प्रमुख भारतीय तेल और गैस कंपनियों के नेतृत्व में एक भारतीय प्रतिनिधिमंडल रूस में ईईएफ शिखर सम्मेलन 2021 में भाग ले रहा है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Praveen Kumar has claimed a silver medal in which event at the Tokyo Paralympic Games? Praveen Kumar ने टोक्यो पैरालंपिक्स खेलों में किस स्पर्धा में रजत पदक जीता है? हमारे ऑप्शन है discus throw, shot put, high jump, javelin throw. तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन सी हाई जंप। 3 सितंबर 2021 को भारतीय पैरा एथलीट प्रवीण कुमार ने टोक्यो पैरालंपिक में पुरुषों की ऊंची कूद में टी सिक्सटी फोर स्पर्धा में रजत पदक का दावा किया। नोएडा के 18 वर्षीय प्रवीण कुमार ने दो दशमलव जीरो सात मीटर की छलांग लगाई और एक नया एशियाई रिकॉर्ड भी बनाया। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Name the Indian para athlete who has won two medal at the ongoing Tokyo Games in shooting event. उस भारतीय पैरा एथलीट का नाम बताइए जिसने निशानेबाजी स्पर्धा में चल रहे टोक्यो खेलों में दो पदक जीते। हमारे ऑप्शन है मरियप्पन थंगावेलु, शरद कुमार, देवेंद्र झझरिया, अवनी लेखरा। तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन डी अवनी लेखरा। हाल ही में एक अभूतपूर्व स्वर्ण जीतने के बाद भारतीय पैरा शूटर अवनी लेखरा ने अब 3 सितंबर 2021 को 50 metre rifle 3 position S H one event में टोक्यो में पैरालंपिक खेलों में देश के लिए कांस्य पदक जीता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। What is the rank of India in the Hurun Indian Future Unicorn List 2021? Hurun India Future Unicorn List 2021 में भारत का कौन सा रैंक है? तो हमारे ऑप्शन है फोर्थ, सेकंड, थर्ड, सिक्स। तो इसका सही ऑप्शन है option C third. Hurun research institute ने Hurun India future unicorn list 2021 जारी की है, जिसके अनुसार भारत दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा यूनिकॉर्न स्टार्टअप इकोसिस्टम है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Who has been appointed as the new Secretary General of the Rajya Sabha? Rajya Sabha के नए महासचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? हमारे ऑप्शन है डॉक्टर परशुराम पट्टाभि केशव रामाचार्यलु, हरिवंश सिंह, मल्लिकार्जुन खड़गे, डॉक्टर भागवत कराड। सही ऑप्शन है option A doctor Parasram Pattabhi Keshav Ramacharya. Rajya Sabha के सभापति एम वेंकैया नायडू ने 31 अगस्त 2021 से डॉक्टर परसाराम पट्टाभि केशव रामाचार्यलु को संसद के उच्च सदन का नया, नया महासचिव नियुक्त किया है। अगला हमारे आज के क्वेश्चन ऑफ द डे को जो है, How many unicorn are there in India as per the report of Hurun India Future Unicorn List 2021? Hurun India Future Unicorn List 2021 की रिपोर्ट के अनुसार भारत में कितने गेंडे हैं? तो हमारे ऑप्शन है 91, 51, 71, 81। तो इसमें से जो भी ऑप्शन आपको सही लग रहे हो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। और जिन्होंने प्रीवियस क्वेश्चन का आंसर सही दिया, वेल डन, कीप डूइंग, ऐसे ही आंसर देते रहिए। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर दें। Thank you.